हेलो एवरीबॉडी, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम किस प्रकार यूनिट CONVERSION कर सकते हैं, जैसे किलोमीटर से डेसीमीटर में, डेकामीटर में, या किलोग्राम से किस प्रकार डेसीग्राम मिलीग्राम में, किलोलीटर से किस प्रकार लीटर में, मिलीलीटर में, या इसका उल्टा भी मिलीलीटर से किलोलीटर में कन्वर्ट कैसे करेंगे। इसके याद रखने का एक आसान सा तरीका है, एक ट्रिक के द्वारा हम याद रखेंगे, उसे हम करते हैं अभी। और इसको जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं नई नोटिफिकेशन पाने के लिए। आइए अब हम जानते हैं कि वो क्या ट्रिक है जिससे कि हम CONVERSION जो है इजीली याद रख सकते हैं। इसके लिए आपको याद रखना है, केले हैं दुकान में, दुकान से मंगवाओ। केले हैं दुकान में, दुकान से मंगवाओ। यहाँ केले से आप, केले से हम लेंगे के, हैं से एच, दुकान से डी, मैं से एम, फिर दुकान से डी, से से सी और मंगवाओ के फर्स्ट लेटर्स ले लेंगे हम एम। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, इसको सिर्फ याद रखने के लिए था। के से किलो, हेक्टो, डेका, एम से मीटर, डी से डेसी, सी से सेंटी और एम से मिली। अब देखिए, जब भी हमें CONVERSION करनी है, मान लीजिए हमें करना है one kilometre is equal to how में हम लेते हैं, चलो पहले लेते हैं हम deci, how many deci metre. तो हमने देखना है किलो से लेके डेसी तक जाना है हमने यहाँ तक। तो ये देखिए इसमें यहाँ से जा रहे हैं, तो हम कितने स्टेप आगे गए, एक दो तीन चार। तो हमने क्या करना है, एक दो तीन चार, चार जीरो लगानी है। और जितना यहाँ पे हमको, यहाँ पे वन था तो यहाँ पे वन लगाना है। तो ये कितना हो गया, one kilometre is equal to one ten thousand decimetre. अब एक और लेते हैं, मान लीजिए वन हेक्टोमीटर लेते हैं is equal to how many millimetre. यहाँ लेते हैं हम, मान लिया लेते हैं मिलीमीटर। हम लेना है हेक्टो से, हम जा रहे हैं हेक्टो से जा रहे हैं, हम कहाँ जा रहे हैं, मिली पे, हेक्टो से, हेक्टो से मिली पे। चलो ऊपर से ले लेते हैं, इसमें क्या फर्क पड़ता है, मिली पे, हेक्टो से। तो हेक्टो से हम कितने स्टेप के, एक दो तीन चार पाँच। तो हमने क्या करना है, ये जो था वन, यहाँ पे वन का वन ऐसे, और जीरो कितनी लगानी है, five, one two three four five. इनके कितने स्टेप गए थे, एक दो तीन चार पाँच। हेक्टो से यहाँ तक जाने के लिए हमें एक दो तीन चार पाँच स्टेप लगे थे, इसलिए ये हो जाएगा वन लाख मिलीमीटर। अब देखिए अगर रिवर्स ऑर्डर में हमने यहाँ से वापस आना है, मान लीजिए one centimetre is equal to how many hectometre. अब क्या है, सेंटीमीटर से हम कहाँ आ रहे हैं, हेक्टोमीटर की तरफ को। अब रिवर्स में आ रहे हैं तो अपने सेम वही प्रोसेस फॉलो करना है, लेकिन अब क्या करना है, वापस रिवर्स ऑर्डर में आ रहे हैं तो अब हम डिवाइड करना है, उतनी जीरो कहाँ लगानी है, नीचे लगानी है। गिनने वही बॉक्सेस है, कितने बॉक्सेस हमने पीछे हटे, सेंटी से हेक्टो पे कितने बॉक्सेस पीछे हटे, एक दो तीन चार। तो कितनी जीरो लगेगी, एक दो तीन चार जीरो और एक, ये बन जाएगा Ten raise to power minus four hectometre. अगर अब एक और एक और से समझते हैं, one metre is to how many kilometre, one metre is equal to how many kilometre. अब देखिए मीटर से जाना है हमने, कहाँ जा रहे हैं? किलोमीटर की तरफ। तो कितने स्टेप पीछे गए हम? एक दो तीन, तो ये वाला वन वन और एक दो तीन जीरो, इनके ten raise to power minus three kilometre से डिनोट कर सकते हैं। इस तरह से हम इजीली CONVERSION, सभी CONVERSION कर सकते हैं। जो जब वेट होगा तो उस केस में आपने ग्राम लेना है, किलोग्राम, हेक्टोग्राम, डेकाग्राम, और जब लिक्विड होगा तो उसमें किलोलीटर, हेक्टोलीटर और मिलीलीटर लेना है।